नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि शहद आपके व्यापार को दोड़ा सकता है, आपको उंचाईयों तक ले जा सकता है, अगर नहीं तो इस वीडियो में बहुत ही खास जानकारी मिलेने वाली है, इसलिए अंतर तक देखना न भूलें, जोती शास्त्र में शहद के क शहद रखना चाहिए और मंदिर में शहद का दान करना चाहिए, इसे शनी के बोरे फल मिलना बंद हो जाएंगे, घर में शहद रखने और खाने से शनी शान्त रहता है, तो वहीं चतुर्त भावस्त मंगल अगर अशुभ हो तो शहद का व्यापार भूल कर भी न करें, उसके बुरे प्रभाव दूर होकर व्यक्ति को बहुत लाब मिलता है। अगर आपकी कुंडली में दशम भाव में केतु हों तो चांदी के बरतन में शहद भरकर घर में रखें ऐसे केतु के बुरे प्रभाव समाप्त हो जाएंगे। वहीं आपकी बुद्ध के खराब होने से व्यापार नौकरी में नुक्सान होता है। इसके लाबा अगर शुक्र बुरे फल दे रहा हो तो चांदी या मिट्री के बरतन में शहद भरकर घर की जट पर उचित स्थान पर सुरक्षित रख दें। शुक्र के खराब होने से स्त्री, धन, भूमी, वाहन और भवन सुक से व्यक्ति वंचित रहे जाता है। तो वहीं मंगल की शांती के लिए बहते पानी में शहद बाहा है। नौवे भाव में अगर शुक्र अच्छा नहीं है तो जातक को कड़ी महरत से धन कमाना पड़ता है। लेकिन चिंता की कोई बात नहीं क्यूंकि अगर आप घर की नीव में शहद दबाते हैं तो शुक्र के शुब फल मिलने लगते हैं। और अगर कुंडली के दूसरे भाव में शुक्र बैठा है तो शहद का दान करना चाहिए। ऐसे मंगल का उपाय होता है जो कि संतान की समस्या दूर करता है। अगर जातक स्तिरी हो तो शुक्र संतान की समस्या देता है जबकि जातक के पुरुष होने पर पुत्र संतान की प्राप्ती में बाधा उत्मन होती है